एक बैस्या मरी और उसी दिन उसके सामने रहने वाला बूधा सन्यासी भी मर गया शन्यूक की वात है देवता लेनी आए सन्यासी को नर्क में और बैस्या को सर्ग में ले जाने लगे सन्यासी एक दम अपना डंडा पटक कर घरा हो गया तुम ये कैसे कैसा अन्याय कर रहे हो मुझे नर्क में और बैस्या को स्वर्ग में ले जा रहे हो जरूर कोई भूल हो गई है तुमसे कोई दफ्त की गलती रही होगी पूछ ताज करो मेरे नाम आया होगा स्वर्ग का संदेश और इसके नाम नर्क का मुझे प्रमात्मा का सामना कर लेने दो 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 बाते हो जाए जरा जीवन बीत गया सास्तर पढ़ने में और ये प्रिनाम मुझे नाहक प्रमात्मा ने दोके में डाला उसे प्रमात्मा के पास ले जाया गया प्रमात्मा ने कहा इसके पीछे एक गहन कारन है बैस्या सराब पीती थी भोग में रहती थी पर जब तुम मंदिर में बैठकर भजन गाते थे धूप दीप जलाते थे घंतिया बजाते थे तब वह सुचती थी कब मेरे जीवन में यह सभागे होगा मैं मंदिर में बैठकर भजन कर पाऊंगी की नहीं वह जोर जोर होती थी और तुम्हारे धूप दिप की सुगन जब उसके घर में पहुँचती थी तो वह अपना आहो भागे समझती थी गंटियों की आवाज सुन कर मस्त हो जाती थी लेकिन तुम्हारा मन पूजा पाट करते हुए भी यही सूचता है कि बैस्या है तो सुन्दर पर वहां तक कैसे पहुचा जाए तुम हिमत नहीं जुटा पाए तुम्हारी प्रतिष्ठा आरे आई गाओं भड के लोग तुम्हें सन्यासी मानते थे जब बैस्या नाचती थी स्राब बाटती थी तुम्हारे मन में वाशना जागती थी तुम्हें रस था खुद को अभागा समझते रहे इसलिए बैस्या को स्वर्ग लाया गया और तुम्हें नर्क में बैस्या को भी बेक पुकारता था तुम्हें वाशना वा प्रार्थना करती थी तुम्ह इच्छा रखते थे वाशना की वा कीचर में थी पर कमल की भाती उपर उठती गई और तुम कमल वन कर आये थी कीचर में धसे रहे असली सवाल यह नहीं कि तुम बाहर से क्या हो असली सवाल तो यह है कि तुम भीतर से क्या हो भीतर ही नियायक है अता ऐसे करम करिए जिससे उपर जाकर सिर मिन्दा ना होना परे संकत